हेलो एवरीवन, BLOOD का ये है Part-8 और इसमें पढ़ेंगे heart. इसके पिछले वीडियो में हमने देखा था BLOOD पाथ या रक्त का मार्ग हमारे शरीर के अंदर, और इस वीडियो में हम देखेंगे कि heart के अंदर BLOOD किस तरह से बहता है। सबसे पहले हम देखते हैं कि heart या हृदय क्या होता है। यह हमारे शरीर में पाया जाने वाला एक अंग है, एक ऑर्गन है। heart एक सर्कुलेटरी ऑर्गन है, परिसंचरण अंग है, क्योंकि यह रक्त को परिसंचरित करता है या BLOOD को सर्कुलेट करने का काम करता है। इसके अलावा heart को एक पंपिंग ऑर्गन भी कहा जाता है क्योंकि यह BLOOD को पंप करता है, मतलब BLOOD को हमारी बॉडी के हर एक पार्ट तक भेजने का काम करता है heart. और heart एक मस्कुलर ऑर्गन है, मांसपेशीय अंग है। इसका मतलब heart में कोई भी हड्डियां नहीं पाई जाती हैं, इसमें केवल मांसपेशियां या मसल्स ही होती हैं। और heart को मायोजेनिक ऑर्गन या मायोजेनिक अंग भी कहा जाता है। मायोजेनिक इसलिए कह रहे हैं क्योंकि यह अपना काम स्वतः कर सकता है, मतलब सेल्फ डिपेंड होता है, यह अपना काम खुद कर सकता है, किसी और दूसरे ऑर्गन या किसी और दूसरे अंग की हेल्प की ज़रूरत नहीं होती है। नेक्स्ट है heart का वेट कितना होता है, तो heart का वजन लगभग 250 से 350 ग्राम तक होता है। ये एक लिमिट है कि 250 से 350 ग्राम के बीच में हो सकता है, लेकिन अगर एवरेज वैल्यू औसत मान माने तो 300 ग्राम तक होता है। और बॉयज़ में heart का वजन हो सकता है 280 से 340 ग्राम तक और गर्ल्स में 230 से 280 ग्राम तक। नेक्स्ट पॉइंट है कि heart हमारी बॉडी में कहाँ पाया जाता है, तो heart चेस्ट कैविटी, इसी को हिंदी में कहते हैं छाती गुहा, या फिर चेस्ट कैविटी का दूसरा नाम है थोरेसिक कैविटी, इसे हिंदी में कहते हैं वक्षी गुहा। तो चेस्ट कैविटी या थोरेसिक कैविटी के बीच में होता है heart, छाती गुहा या वक्षी गुहा के बीच में होता है हृदय। वक्षी गुहा में दोनों लंग्स के बीच में, ये दोनों लंग्स हो गए फेफड़े, इनके बीच में एक जगह होती है जिसे कहते हैं मीडियास्टिनम। दोनों लंग्स या दोनों फेफड़े के बीच में खाली जगह पाई जाती है जिसे कहते हैं मीडियास्टिनम स्पेस, और इसी खाली जगह में पाया जाता है heart. heart दोनों लंग्स के बीच में होता है, लेकिन वो थोड़ा सा लेफ्ट साइड को झुका हुआ होता है, इसलिए उसको लेफ्ट साइड में माना जाता है क्योंकि हल्का सा लेफ्ट साइड में झुका होता है। ये राइट साइड है लेकिन इसको लेफ्ट साइड मानते हैं। ये हमारा राइट साइड हो गया और ये लेफ्ट साइड हो गया। Biology में ये लेफ्ट और राइट हम सामने खड़े हुए व्यक्ति के हिसाब से देखते हैं। भले ही ये हमारा लेफ्ट है लेकिन सामने खड़े हुए व्यक्ति का ये राइट साइड होगा और जो राइट है वो लेफ्ट होगा। और heart दोनों लंग्स के बीच में होता है लेकिन हल्का सा लेफ्ट साइड की तरफ झुका हुआ होता है, इसलिए heart को लेफ्ट साइड मानते हैं।
नेक्स्ट है, heart की स्टडी को, हृदय के अध्ययन को कहा जाता है कार्डियोलॉजी और heart के डॉक्टर को कहा जाता है कार्डियोलॉजिस्ट, जो heart से जुड़ी हुई बीमारियों का इलाज करता है। heart की लंबाई, इसकी लेंथ लगभग 12 सेंटीमीटर होती है और इसकी चौड़ाई ब्रेड्थ होती है 9 सेंटीमीटर के लगभग। नेक्स्ट, heart के साउंड को, हृदय की ध्वनि को कहा जाता है लबडब। धक धक नहीं कहते हैं, heart के साउंड को लबडब कहते हैं। और heart की सबसे बाहरी परत को पेरिकार्डियम झिल्ली कहा जाता है या इसकी आउटर लेयर को पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन कहते हैं। इसके पहले हमने देखा था कि heart मीडियास्टिनम स्पेस में होता है। दोनों लंग्स के बीच में जो जगह पाई जाती है उसे मीडियास्टिनम स्पेस कहते हैं और इसी स्पेस में एक झिल्ली होती है जिसे पेरिकार्डियम झिल्ली कहा जाता है। उसी के अंदर heart होता है। मतलब heart पेरिकार्डियम झिल्ली पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन से घिरा हुआ होता है। मान लो ये स्पेस हो गई मीडियास्टिनम स्पेस जो दोनों लंग्स के बीच में पाई जाती है। अब इसके अंदर एक झिल्ली पाई जाती होगी इस तरह से, और इस झिल्ली के अंदर पेरिकार्डियम द्रव भरा होता है या पेरिकार्डियम फ्लूइड। ये हो गई मीडियास्टिनम स्पेस और ये है पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन या पेरिकार्डियम झिल्ली। इसके अंदर एक द्रव भरा होता है जिसे हम कहते हैं पेरिकार्डियम। पेरिकार्डियम झिल्ली के अंदर भरे हुए द्रव को कहा जाता है पेरिकार्डियम द्रव या पेरिकार्डियम फ्लूइड। और फिर इसके अंदर होता है heart. पेरिकार्डियम मेम्ब्रेन या पेरिकार्डियम झिल्ली के अंदर तीन परतें पाई जाती हैं, एपिकार्डियम, मायोकार्डियम और एंडोकार्डियम। इन्हें हम आगे पढ़ेंगे heart के स्ट्रक्चर के साथ। heart का साइज हमारी मुट्ठी के बराबर होता है। heart एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है और एक बार धड़कने में ये 70 एम एल BLOOD को पंप कर देता है। इसके पहले हमने देखा था कि heart BLOOD को भेजने का काम करता है, मतलब heart BLOOD को पंप करता है बॉडी के सभी पार्ट्स तक। तो heart का वर्क या कार्य क्या हो गया? BLOOD को पंप करना। और कितना BLOOD पंप करेगा? एक बार में 70 एम एल BLOOD को पंप कर देता है। बार मतलब जितनी बार धड़केगा उतनी ही बार BLOOD को पंप करेगा, मतलब BLOOD को भेजेगा। एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है तो एक मिनट में ये बहत्तर बार ही 70 एम एल BLOOD को भेज देता है। एक मिनट में बहत्तर बार धड़केगा और एक बार धड़कने में 70 एम एल भेज देगा, तो इंटू सेवेंटी ये आ जाएगा five zero four zero M L, मतलब 5000 एम एल के लगभग BLOOD को पंप कर देता है। 1000 एम एल मतलब एक लीटर और 5000 एम एल मतलब 5 लीटर। तो इससे हम कह सकते हैं कि heart एक मिनट में 5 लीटर BLOOD को पंप कर देता है। heart की एक धड़कन बनने में, मतलब एक धड़कन में, एक हार्ट बीट में 0.8 सेकंड का टाइम लगता है। और heart की धड़कन को बनाता कौन है? S A node.
heart की धड़कन बनाने का काम करता है S A node. S A node का फुल फॉर्म होता है sino atrial node. Sino atrial node. ये ऐसे नोड हमारे heart के अंदर ही पाया जाता है। जिन व्यक्तियों में ये एस ए नोड खराब हो जाता है उन्हें अलग से बाहर से एक मशीन लगा दी जाती है जिसे कहते हैं पेस मेकर मशीन। ये हम आगे पढ़ेंगे। heart में लेयर या परत की संख्या होती है तीन, जो पेरिकार्डियम के अंदर पाई जाती हैं, और heart में चैम्बर या कक्ष होते हैं चार। ये कक्षों की संख्या सभी जीवों या ऑर्गेनिजम्स में अलग-अलग पाई जाती है। जैसे अगर मछली को देखा जाए, फिश, फिश के heart में दो चैम्बर होते हैं, दो कक्ष होते हैं। ये हम चैम्बर्स देख रहे हैं, कक्षों की संख्या। मछली के heart में दो कक्ष होते हैं। ये मान लो मछली का heart हो गया, इस तरह से डिवाइड होगा, दो कक्ष हो गए, पहला और दूसरा। इसमें ऊपर वाले कक्ष को या ऊपर वाले चैम्बर को कहा जाता है एट्रियम। एट्रियम या इसी को हिंदी में कहते हैं आलिंद। और नीचे वाले चैम्बर को वेंट्रिकल कहा जाता है, इसे हिंदी में कहते हैं निलय। दूसरा है उभयचर और सरीसृप। उभयचर मतलब एम्फीबियंस जो जमीन पर भी रह सकते हैं और पानी में भी रह सकते हैं। सरीसृप मतलब रेप्टाइल्स जो रेंग कर चलते हैं। इनमें चैम्बर्स की संख्या होती है तीन। मतलब इनके heart में उभयचर में जैसे मेढक ले लो, मेढक जमीन पर भी रह लेता है और पानी में भी। सरीसृप या रेप्टाइल्स में छिपकली वगैरह, इनके heart में तीन चैम्बर्स होते हैं। मान लो ये इनका heart है, इसमें तीन चैम्बर बनाने हैं, एक दो तीन, तीन चैम्बर हो गए। ये हो गया अपर चैम्बर और ये हो गया लोअर चैम्बर। और जो इसमें अपर चैम्बर है, ऊपर का कक्ष, ये दो पार्ट में और डिवाइड हो जाता है, तो टोटल चैम्बर हो जाते हैं तीन। नीचे वाले चैम्बर को कहते हैं वेंट्रिकल या निलय, और ऊपर वाले चैम्बर को एट्रियम या आलिंद ही कहते हैं। लेकिन एट्रियम या आलिंद दो पार्ट में डिवाइड हो गया है तो ये लेफ्ट और राइट दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। ये लेफ्ट है लेकिन हमें इसको राइट लेना है, राइट एट्रियम, और जो राइट में है वो हो जाएगा लेफ्ट एट्रियम। दायां आलिंद, बायां आलिंद, निलय, और इंग्लिश में राइट एट्रियम, लेफ्ट एट्रियम और ये वेंट्रिकल। वेंट्रिकल या निलय इसमें एक ही होता है। इसमें एक एक्सेप्शन है, अपवाद है। सरीसृप में हमने देखा था कि इनमें तीन चैम्बर होते हैं, लेकिन क्रोकोडाइल में या मगर के heart में चार चैम्बर होते हैं।
मगर के heart में, क्रोकोडाइल के heart में चार चैम्बर होते हैं। इसके बाद मैमल्स में या स्तनधारियों में, बर्ड्स में या पक्षियों में heart के चार चैम्बर्स होते हैं। जैसे हमारे अंदर या ह्यूमंस में फोर चैम्बर का heart होता है। जैसे ये हो गया heart. सबसे पहले ये दो पार्ट में डिवाइड होगा, ये अपर चैम्बर और ये लोअर चैम्बर। फिर ये दोनों चैम्बर दो पार्ट में और डिवाइड हो जाएंगे। तो इस तरह से कुल चार कक्ष हो जाते हैं, एक दो तीन चार। ऊपर के पार्ट को या अपर चैम्बर को कहते हैं एट्रियम, एट्रियम या आलिंद, और heart के नीचे के पार्ट को या लोअर चैम्बर को कहते हैं वेंट्रिकल, वेंट्रिकल या निलय। अब जो ये आलिंद और निलय हैं इनको दो पार्ट में और डिवाइड कर दिया गया है, लेफ्ट और राइट। लेफ्ट कौन सा होगा? जो कि हमारे राइट में है, और राइट कौन सा होगा? जो हमारे लेफ्ट में है। ये है राइट एट्रियम और ये है लेफ्ट एट्रियम, और नीचे वेंट्रिकल होते हैं, राइट वेंट्रिकल और ये लेफ्ट वेंट्रिकल, या फिर हिंदी में ये दायां आलिंद, ये बायां आलिंद, दायां निलय और ये बायां निलय। heart के अपर चैम्बर या ऊपरी चैम्बर का काम होता है कि ये BLOOD को रिसीव करता है। अपर चैम्बर में क्या है? एट्रियम या आलिंद। तो आलिंद का काम होता है कि ये BLOOD को रिसीव करते हैं या BLOOD को लेते हैं। रिसीव BLOOD, रक्त को लेने का काम करते हैं आलिंद। और जो लोअर पार्ट, लोअर चैम्बर होता है, मतलब वेंट्रिकल या निलय, ये BLOOD को पंप करने का काम करते हैं। ये डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे कि BLOOD किस तरह से पंप करता है और किस तरह से रिसीव करता है। अब हम heart का वर्क डिटेल में देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में कि heart किस तरह से कार्य करता है, कैसे BLOOD को लेता है और कैसे इसको भेजता है, पंप करता है। और आगे जब भी कभी हमें लेफ्ट एट्रियम लिखना होगा तो इसकी जगह पे हम शॉर्ट में यूज करेंगे एल ए। एल ए मतलब लेफ्ट एट्रियम, बायां आलिंद। सेम इसी तरह से लेफ्ट वेंट्रिकल की जगह पर एल वी या बायां निलय, और राइट एट्रियम की जगह पर शॉर्ट में हम लिखेंगे आर ए मतलब दायां आलिंद, और राइट वेंट्रिकल की जगह पर आर वी या दायां निलय। तो ह्यूमन heart या मानव हृदय के कार्य हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.